आज की दोस्तों जो वीडियो है वो है कि अगर किसी भी एन्वर्टर का बोर्ड खराब हो जाए जाम प्लास्ट हो जाए यह देखें इस तरह से तो उसका क्या हल होगा अगर इसके अंदर हमने कोई नया बोर्ड लगाना होगा तो कैसे लगा सकते हैं जो लोग यह काम नहीं करते इन्वर्टर बगरा का उनके लिए यह वीडियो बहुत ही बढ़िया रहेगी नए लोग जो काम सीख रहे हैं उनके लिए यह बढ़िया वीडियो है तो यह पूरी वीडियो देखें मैं आपको कोशिश करूँगा कि एक-एक बात बताने की कि हर एक बात आपको अच्छी तरह से समझा जाए जैसा कि अभी आप देख रहे हो कि इसमें यह पूरे का पूरा बोर्ड बर्ल हो चुका है बिलकुल खत्म हो चुका है कहीं पर भी हम इसके कनेक्शन नहीं दे सकते इसको हम सैड में रख देते हैं अब जो इसकी वैर बगेरा है वो भी तक्रिबन तक्रिबन काफी खराब हो चुकी है यह दे है बिलकुल खराब हो चुकी जानी के ये पूरे का पूरा खत्म हो चुका है inverter बगर ट्रांसफर्मर के क्योंगि इसका जो ट्रांसफर्मर है ये सही है और जो इसका LED पैनल है इसके यह वाले जो जैक है ये भी ओके है इस inverter में आप कोई भी बॉर्ड दगा सकते हो जो भी आपके पास हो और जो इसके connection वगरा है पैनल के LED connection वो सबी मैं आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश करूँगा वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है अगर आपने पूरी जानकारी लेनी है तो आप पूरी वीडियो देखें तो हम इस inverter में यह वाला बोर्ड लगाएंगे इसको one to one बोर्ड बोलते हैं और इसमें कोई भी micro controller IC नहीं लगाया जाता इसमें तीन जहां चार IC आपको मिलेंगे एक है यह वाला MOSFET की drive के लिए जो के इसके लिए frequency क्रेट करता है और यह frequency preset इसके साथ जुड़ा हुआ है ताकि जो दोनों channel है इसकी जो frequency एक सी बनी रहे जो frequency वाला preset है इसके साथ ही आपको एक output वाला यह preset मिलेगा इससे क्या होगा कि जो इसकी output है जब backup mode में है तो इसकी जो output है हम set कर सकते हैं वो मैं अभी इस वीडियो में आपको set करके दिखाऊंगा 35,24 और तीन IC यहां पर और लगे हुए है LM324 एक दो तीन यह वाला जो IC है यह जो charging का cut है जा charging voltage है वो control करता है यह देखें यहां पर लेखा हुआ है preset के उपर जो के trimmer type preset है CC जानि के charging current कितने ampere आपने अपने जो battery को देने है charging current और यह है CV जहां पर लेखाऊगा हाज यहां पर देखें आप CV जानि के charging voltage कितने voltage पर आपने उसका जो charging कट करवाना है जानि के उसकी जो charging है वो बंद कर ली है यह दोनों यह आई सी हो गया एक इसमें overload और low battery के लिए यह वाला लगाया गया है और साथ में यह जो change over का काम भी करता है relay को on off कर वाता है और यह भी charging के लिए लगाया गया है यह जो preset है यह वाला जो IC है यह भी charging के लिए है और इसमें दो auto coupler जो के 4N 35 change over के लिए और यह वाला जो IC है MOC 3021 यह जो pulse बनती है charging के लिए और उसके बाद यह वाले जो ICR लगे हुए है तो इसको यह pulse जाती है charging के लिए यह वाला IC लगाया गया है बाकि जो इसके connection है वो मैं अभी आपको तखाऊंगा लेकन जो जहां पर वायर आ रही थी जो जहां पर वायर आ रही थी बैटरी से वो मैंने जहां पर तो जो इसके main connection है वो देख सकते हो आपके एक नंबर capacitor के उपर और दो नंबर है end port तीन नंबर है 260 volt जो के इस transformer से आएंगे और चार नंबर है इसकी output यह वाली यह pen है जहां पर हम connector लगाएंगे और पांच नंबर है 140 volt जो के इस transformer के center वाले point में से आती है और शे नंबर है इसकी neutral ताके इसको चेंज और जाना जो भी इस circuit को पूरा करने के लिए चलाने के लिए यह लगाया जाता है उसके बाद है यह LED जो LED आगे का पैनल है यह वाला जैक LED का जहां पर लगेगा और इसके connection भी यह देखेंगे आप एक नंबर inverter है और दो main, 3 overload, battery low इस तरह है और जो 7 और 8 नंबर है इसके वो है on-off switch के लिए तो हमने board को एक बार connector लगा दिया है मैं आपको एक बार बता देना चाहता हूँ फिर भी यह वाली जो एक नंबर है एक नंबर जहां पर लगेगा capacitor ठीक है और जो दो नंबर है वो है IPP, input power ठीक है यह वाली जो के सीधे main 220 ACU grid से आ रही है वाया फ्यूई वो हमने supply यहां पर दे दी और जो दो नंबर है आसौरी तीन नंबर इसके बाद एक खाली शोड़ दिया हमने यहां पर एक 1MWD का कपेश्टर लगा देना है एक उसकी पैन जहां पर लगेगी और दूसरी जो जहां पर न्यूटल है शे नंबर मैं भी आप को लगा कर यहां पर दिखा देता हूं ठीक है और जो तीन नंबर यह वाली पैन है वाइट वाली यह है इसकी ट्रांसफरमर से जो आ रही 260 वोल्ट इसको 260 वोल्ट बोलते हैं और चार नंबर पैन इसकी है यह ब्लैक वाली यह सीधे ओटपुट सॉक्ट पर जा रही है जह ने यहां पर जोएंट कर दिया है ऐसलिए कलर में थोड़ा फरक है और उसके बाद है जी पांच नंबर यह वाली जो के ट्रांसफरमर से आ रही है 140 वोल्ट के लिए चारजन के लिए और उसके बाद है जी यह लाश्ट में यह है न्यूटल तो वह हम सीधे न्यूटल में लगा देंगे जो में ग्रेड से आ रही है यह न्यूटल इसमें किसी भी अनवर्टर में कॉमन रहेगी कॉमन कैसे के जैसे यह ट्रांसफरमर है जो इसकी एक वायर हम लगा देंगे न्यूटल के उपर और जो ग्रेड से आ रही है वो भी एक वायर ब्लैक वाली हम लगा द देते हैं अब इसके बाद है जी कनेक्शन एलेडी पैनल के तो वो भी सेंपल है इस साइड से ये एक नमबर चलेगा इस से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौटास तो जो आठ साथ और आठ नमबर पैन है जहां पर यह हम सीधे स्विच को लगाएंगे और जो बाकी क कनेक्शन है वो हम एलेडी देखकर लगा देंगे कि कौन सा एलेडी कहां पर लगा हुआ है इसमें एक कॉमर है पांच नमबर जो जहां से हम पांच नमबर लगाएंगे तो आप जहां पर देखें वो यह देखें जहां से प्रेंट चला एक एलेडी से दूसरे तक दूसरे से ये पांच में तक और पांच से फिर चोथा और चोथे से फिर तीसरा तो इस तरह से ये common रहेगा तो हम एक वैर हम जो पांच नंबर की यहां पर common लिखी है वो हम यहां पर लगा देंगे और बाकी जो connection है आपके जैसे इसके उपर लिखाए मेंज, बैंटरी चार्ज, जूपियस, ओवरलोड, लो बैंटरी वो हम बोड के उपर ही जैसा लिखाए उसको हम देखकर वो connection कर देंगे तो मैं connection करने के बाद बाकी की वीडियो बनाऊगा तो हमने इसकी जो पूरी वैरंग है वो कर दी है मैं आपको दिखा दिना चाहता हूँ कि यह जो LED पैनल है और जो ट्रेंड वैर थी वो हमने जहां पर कफ्ती है जहां पर जो सक्रियू लगे हुए है जा पेच है जा बोल्ट है इसको आप इतना टेट करो कि यह बिलकुल भी लूज ना रहे क्योंकि सबसे ज़्यादा जो लोड है वो जहां पर ही रहता है तो उसके बाद है जी हम यह on of switch के connection भी हमने कर दिये है अब हम इसकी जो preset की setting आपको दिखाते हैं कि किस तरह से करनी है वैसे तो जो नया बोर्ड है इसमें पहले से setting होती है लेकर मैं फिर भी आपको दिखा देनी चाहता हूँ मैं इसको आउन करता हूँ जहां से आउन हो चुका है और इसके वोल्ट है वो है अभी 220 के आसपास अगर हम इसके उपर बालो का लोड डालेंगे तो यह देखें वोल्ट ही थोड़े कम हो रहे हैं हो सकता है बैटरी डाउन हो इसलिए तो जो मैंने आपको एक प्री सेट दखाया था यह वाला ओट पॉट के लिए तो जैसे ही मैं इसको घुमाऊंगा तो जहां पर जो वोल्ट है वो ज्यादा होंगे यह कम होगे और यह फॉल होगे इससे ज्यादा नहीं हो रहे क्योंकि जो इसके ट्रांसफर्मर की ओट पॉट है जितनी अगर यह 280 वोल्ट ही नकालेगा तो आप जहां से जितनी भी वोल्ट ही सेट करोगे वो उतनी ही ज्यादा वोल्ट ही यहाँ पर आपको दखाया अभी यह मेन मोड में चल रहा है और चार्जिंग कर रहा है देख सकते हो और जो इसके वोल्ट ही है वो है साथे तिरह वोल्ट के आस-पास इसके लिए दोस्तों जहां पर जो दो प्रिसेट दिये गए हैं मैंने पहले आपको दखाई थे इसी वीडियो में यह वाला प्रिसेट है सीवी चार्जिंग वोल्टिंग कट और यह है सीसी जानी के अगर हमने इसके जो अमपेर है वो जारा कर ले हैं तो हम इस प्रिसेट को घुमाएंगे इस वाले को और जहां पर मैं प्रिसेट घुमाऊंगा और आपने यहां पर अमपेर देखने यह कम हो रहे हैं अगर हम दूसरी साइड इसको घुमाते हैं तो इसके अमपेर यह देखें ज्यादा हो रहे हैं ठीक है जी और जो इसके LED है ये वाला जो LED है ये है इसका mains, on और ये है इसका charging जब बैटरी फॉल चार्ज हो जाएगी तो ये वाला जो LED है ये बंद हो जाता है अभी 14 वोल्ट ही हो चुके है क्योंकि मैंने थोड़े अमपेर ज्यादा कर दिये थे मैं आपको एक बार दखाना चाहता हूं कि बैटरी 14.4 से उपर जा चुकी है लेकन अभी भी ये वह देखें charging कर रहा है और जो 15 अमपेर बैटरी को जा रहे है तो अभी हमने क्या करना है कि ये वाला जो CB वाला था charging voltage वाला प्रिसेट इसको हम घुमाएंगे और जहां पर इसने ये LED बंद कर दिया वहां पर आपका जो charging कट हो जाएगा तो मैं अभी घुमा रहा हूँ ये बंद हो चुका है और साथ में ही इसके यो वोल्टई है वो भी ड्रॉप आ गए तो जो ये जितने भी अम्पेर आप देख रहे हूँ ये तकरिबन तकरिबन जब तक बैटरी फॉल चार्ज नहीं हो जाती तब तक ये तकरिबन तीन जा चार घंटे लगा तर चार्ज कर जो उसके बाद ये सही हो जाएगा बिलकुल जीरो पर आ जाएगा जैसे ही 14.4 पर ये जाएगा तो ये वाला इंडिकेटर वो बंद हो जाएगा इसकी खैर पहले से सेटिंग की जाती है लेकर अगर आपसे इसकी जो सेटिंग है वो खराब हो जाए मा लीजिगे आप इसको घुमा देते हैं इस तरह से और जो एलीडी है वो देखना अपने ये बंद हो जाएगी जा कई बार ये देखें ठीक है जी मैं इसको जैसे जैसे घुमाता चला जाएगा तो ये है 14 वोल्ट ही के उपर ही 14.4 वोल्ट के उपर ही बैंटरी को चार्जिंग देनी बंद कर देगा ये वोल्ट ही वी कम हो गया और जहां से जो अमपेर है वो भी कम हो गया और ये डिवी बंद हो गया इसको सही करने का क्या तरीक़ा है वो मैं आपको डगा देता हूँ आपने इसके जो बैटरी है वहाँ पर मीटर लगा लेना है इस तरह से 12 वोल्ट DC स्प्लाई दे कर और इसको मीटर को आपने 20 वोल्ट DC स्प्लाई के उपर रखना है उसके बाद जैसे ही जहाँ पर 14.4 वोल्ट ही होंगे अगर आपने जहाँ पर टूबलर बैटरी लगानी है तो फिर आपने इस तरह से प्रिसेट को घुमा देना है बस जहाँ पर जो LED बंद हो गई 14.4 पर तो जो आपका एनवर्टर है वो इससे ज्यादा ओवर चार्ज बैटरी को नहीं करेगा यही इसका एक सेंपल सा तरीका है इसकी अडियस्ट करने के लिए चार्ज न वोल्ट ही और अंपेर आप अपनी मर्जी से रख सकते हो कोशिश करें के 10 अंपेर से लेकर और 20 अंपेर के बीच बीच ही आप रखें इससे ना ज्यादा और ना कम तो बाकी दोस्तो इसके कोई कनेक्शन बिल्कुल सेंपल है आप किसी भी सकेल वेव एनवर्टर में आप इसको इंस्टाल कर सकते हो इस केट को आज की वीडियो दोस्तो हमारे इतनी थी देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू